हेलो दोस्तों स्वागत आपका टेलकम गुरुची चैनल पर दोस्तों आज इस फूड़े में आप जानेगे कि आप अपने जियो एर फाइबर कनेक्शन के साथ फ्री में अलिम्टेड कॉलिंग कैसे कर सकते हैं तो दोस्तों अभी आप जो स्क्रीन पर देख रहे हैं ये हमारा जियो एर फाइबर के प्लान डिटेल्स हैं तो यहाँ पर जो मेरा प्लान है वो 599 वाला प्लान है जिसको मैंने 211 रुपयों में जियो फ्रीडम ओफर में लिया था जिसकी वैलिटी अभी 3 मंस की है और नीच पर भी हमें फिक्स्ट फोन को क्नेक्ट करने का पोर्ट नहीं मिलता है जैसे कि अगर आप जियो फाइबर या फिर एटल फाइबर या फिर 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 यहाँ पर दोस्तों आप फ्री में कॉलिंग कर सकते हैं लेकिन उसके लिए आपको अपने मुबाइल फोन में फिर वो च इस वीडियो को प्लीज बिना स्किप के पुरा जूर देखते रही है तो दोस्तों आपने सबसे पहले गूगल प्ले स्टोर पर जाना है और वहां से आपने एक एप को इंस्टॉल कर लेना है जिसका नम है जियो जोईन अब चाहे तो इसको अपने आईफोन में इस्टॉल कर सकते हैं ये एप आईफोन के लिए भी अविलबल है मैंने इस एप को पहले से इस्टॉल कर रखा है तो मैं यहां से इसको उपन कर देता हूँ उसके बाद इस एप के दौर आप से कुछ परमिशन्स मांगी जाएगी आपने सभी तरह की परमिशन्स इस एप को दे देनी है और आपने एक ध्यान रखना है दोस्तों कि जो आपका मुबाइल फोन है वो आपके जियो एर फाइबर वाइफाई की साथ किनेक्टेड होना चाहिए तो जैसी कि जो मेरा वाइफाई है जियो एर फाइबर वाला उसका नाम है टेलिकम गुरु जी तो मैं इसको यहां से क्लिक कर देता हूँ उसके बाद आपसे OTP जन्रेट करने के लिए बुना जाएगा आपने इस पर क्लिक कर देना है तो आपका जो रिजिस्टर्ड मुबाइल लंबर होगा उसके उपर आपको एक OTP मिलेगा हमें जल्दी से इसमें OTP को एंटर कर देता हूँ तो यहां पर म आपने OTP एंटर कर दी है उसके बाद आपसे आपका नाम पुछा जाएगा आपने अपर अपना नाम एंटर कर देना है और नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है उसके बाद आपको यहां पर कुछ जानकारियां दे जाएंगी आप चाहें तो उनको यहां से नेक्स नेक्स्ट कर करना है और यहां से call कर लेनी है अगर आप किसी number को select नहीं करना चाहते है direct number dial करके calling करना चाहते हैं तो आप यहां पर keypad पर click करेंगे तो यहां पर keypad open हो जाएगा आप यहां से direct number डाल के भी calling कर सकते हैं मैं जल्दी से आपको calling करके यहां पर दिखा देता हूँ तो यहां पर मैंने दोस्तों एक number dial कर दिया है और उसके बाद आपने call करने के लिए नीचे call वाले बटन पर click करना है तो जो आपकी calling है वो start हो जाएगी आप देख सकते हैं जो मेरा दूसरा number है उस पर call आज की है और जो call आ रही है वो एक landline number से आ रही है तो इसका मतलब जो आपको geo air fiber connection में number मिलता है वो एक fixed landline number मिलता है बस फर्क यह है कि उसको use आप केवल geo join app के जरिया ही कर सकते हैं आपको fixed landline connect करने का option इसमें नहीं मिलता है अब चाहे इस number का use करके घंटो बाते कर सकते हैं फ्री में unlimited calling यहां पर होगी तो दोस्तों जैसा कि हमने इस वीडियो में देखा कि आप geo join app का इस्तेमाल करके कैसे unlimited calling कर सकते हैं geo air fiber connection से लेकिन दोस्तों क्या इसका कोई benefit है तो मेरी नजर में तो दोस्तों इसका कोई benefit नहीं है क्योंकि अगर मैं mobile ही use करना है तो हमारे mobile में तो पहले से ही unlimited calling मुझूद होती है और फिर इसकी एक limitation ये भी है कि आप cable तब ही इस geo join app का use कर पाएंगे जब आप geo air fiber connection के साथ connected है तो इतना कुछ खास benefit इस unlimited calling का geo air fiber के साथ नहीं है आपकी क्या राय है दोस्तों geo air fiber के इस free calling के बारे में मुझे नीचे comment करके चुरूर बताना और अगर आप geo air fiber के बारे में और भी कुछ जानना चाहते हैं कोई आपका सवाल है तो आप मुझे नीचे comment कर सकते हैं मैं उसका आपको reply कर दूँगा hopefully दोस्तों आपको इस वीडियो में देखी जानका रीपसंद है अगर आपको वीडियो पसंद है तो पलेजिए इसको like और share जुरूर कीजएगा चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेलेगन कोगी जोड़ दवाज जाएगा तो मिलते हैं आप से नेक्स्ट वूडियो में तब तक के लिए जाहिन वन्देमातरम